हमें रियलिस्टिक होके सोचना पड़ेगा अब उनके पास रफाइल प्लेन हैं हमें कोई यॉर्पियन कांट्री प्लेन देने के लिए तियार नहीं है है अब ही यॉर्फंड हिटो एपना हिदूस्तान ऐपका स्वागत है मैं आज इसमें अधेश करना का वीडियो को देखने हैं पर वीडियो को लाइक करते को प्लीज वीडियो को लाइक करिये करीये चैनल को सब्कृब करे आ भी शामिल करेंगे, ओवर टू यू समी साथ, एक तो अलीना जो आज पाकिस्तान एर फोर्स के जो प्लेन शामिल किये गए है, चौदा, वो एक्चुली जैफ 17 थंडर ब्लॉक 3 है, आपने ब्लॉक 2 का कहा है, यह ब्लॉक 3 के हैं और इनकी जो पहली जो फ्लाइट थी, जिस ह कहते हैं, वो 2019 में हो गई थी, और इसकी जो प्रोड़क्शन का जो टाइम है, वो भी 15 दिन फी जहास, अब उसमें कमी आगी है, यह जल्दी से यह बन रहा है, पाकिस्तान के पास इससे पहले टोटल 149 प्लेन्स थे, लेकिन अब माशालला 163 प्लेन्स और यह टू सीटर है और यह बड़े जबरदस्त हैं, यह जो प्लेन है, लाइटर प्लेन है, और इसमें पाकिस्तानी पाइलिट्स की जो महारत है, उसने बिल्कुल इसको दो आथिया बना दी है, तो आज यह बहुत बड़ी अचीवमेंट है, पॉलिटेक्स पे जो हम बात करेंगे, तो हाफ़ में जो भी कोई प्रोजेक्टाइल है, उसको उतबाह करने का ग्राउंड से उन्होंने वो हिट करके, तो बहुत जबरदस्त, यह एक, अलाकि पाकिस्तान बड़ी कंस्ट्रेंट्स हैं, बजट में इजाफा नहीं हुआ, दुश्मन हमारी सहरतों पर हमें ललकार रहा है, हम जा रहा है, लेकिन इन तमाम चीजों को एक तरफ रख के, जैसे वो कहते हैं ने कि राइजिंग अबव आल इस इशूस, पाकिस्तान की जो मुसलना फ़ाज हैं, जिसमें चाहिए फजाईया हो, जिसमें देवी हो, जिसमें पाकिस्तान की बर्री फाज हो, वो अपने तहीं सब कुछ वो करने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे पाकिस्तान के 22 वोड़ अमाम का जो गुस्तक्बिल है, वो यकीनी हो, उनकी सिक्यूरिटी हो, और फेबरिर में आपने देखा, जिस तरह पाकिस्तान में भारत के जहाज को गिराया, भी नंदर आया, लेकिन अब उसके बा आगे जो के जो जिसतलत से प्लेंटी बाकिस्तान और चाईना के दर्म्यान है एक एग्रीमेंट जिसमें दोनों मिलकर च्यलेंजेस का समरा करेंगें, लेकिन यह वक्त की जरूरत है, पाकिस्तान के हॉकमानों को इस चीज़ की जरूरत को महसूस करना चाहिए, बारत अपन काँएंगे लेकिन हम हदार साथ जंग लड़ेंगे दो कौमी नज़िये की बुर्याद पर मुसल्मानों का ये मुल्क इसने रहना है और यहां पर हर बच्चा अपनी साइडेंटी के लिए अपना सर कट्वाने के लिए त्यार है और पाकिस्तान की एरपोर्स है पाकिस्तान क की ग्राउंड हमारी बर्री फाज है पर पूर अंदाज में उन पर इतमाद है पाकिस्तान के अवाम का और बिल्कुल सीसा पिलाई हुई दिवार को ये बहुत जरूरी है हम आच बजे का प्राइम टेंग शो कर रहे हैं लोगों को हमारे चैलेंजिस का बताना भी जरूरी ह जो पाकिसान की फाज कर रहे हैं वो भी बताना जरूरी है तो ये आज एक संगे भील है एक बहुत बड़ा ये हुआ है कि ये ब्लॉक 3 ये अब 17 थंडर जो है वो पाकिसान की फोर्स में अब शामन हो और मजीद इस पे काम हो रहा है आगे जदीद टेक्नोलोजी है और इस पाकिस्तानी मीडिया के तो अभी सही पसीने निकलने चालू हो गए है अभी तो रफाइल पूरे भी भारत नहीं थोड़े से रफाइल की वजह से पाकिस्तान की टांगे कापने लगी है और जो सोच रहे थे हमारी पाकिस्तानी एर्फोर्ड इतनी तगडिये जो एक तुक पाकिस्तान को वापिस कर दिया और अब चुप चाप बैठके चाइना के फरजी जीएफ 17 खरीद रहे हैं जिनको चाइना भी यूज नहीं करता धंक से यह हालत हो चुकी है पाकिस्तान की और पाकिस्तान को समझने चीए पहले रोटी का इंतजाम करें और यह सोचे कि अग